नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Northeast Live और मुद्दा के संग के साथ स्टूडियो में मैं रंजीत। CORONAVIRUS का कहर पूरी दुनिया में देखने को मिल रहा है। भारत में भी इसके मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं और देश भर में CORONAVIRUS से मरने वालों की संख्या एक हज़ार चौहत्तर हो गई है, जबकि संक्रमित मामलों की तादाद बढ़कर तैंतीस हज़ार पचास पर पहुंच गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटों में कोरोना संक्रमण से रिकॉर्ड छियासठ लोगों की मौत हुई है, जबकि मरीजों की संख्या में 1718 का इजाफा हुआ है। मंत्रालय ने बताया कि संक्रमण से 8,324 मरीज ठीक भी हुए हैं और एक मरीज देश से चला गया था। वहीं तेईस हज़ार छह सौ इक्यावन लोगों का अभी भी अस्पताल में संक्रमण का इलाज चल रहा है। और असम में भी कोरोना संक्रमण का मामला जो है कई दिनों के बाद फिर बढ़ा है। आज जो है चार नए मामले सामने आए हैं, वह भी बंगाईगांव से ये मामले सामने आए हैं। तो इस तरह से असम में एक्टिव मामलों की संख्या जो है ग्यारह पहुंच गई है। हालांकि अभी भी असम सहित पूर्वोत्तर में हालात सामान्य है, लेकिन इस बीच एक जो चिंता का विषय है वो यह है कि स्वाइन फ्लू का मामला सामने आया है। ARUNACHAL प्रदेश और असम, ऊपरी असम में ऊपरी असम में भारी संख्या में सुअरों के मौत की खबर आई है। और ये हमारे जो कृषि मंत्री है, असम के कृषि मंत्री, उन्होंने कहा है कि चीन के तिब्बत से ये संक्रमित मृत सुअरों को जो नदी में बहाया गया था, जिसकी वजह से हालात पैदा हो रहे हैं। हालांकि अभी तक भोपाल में जो रिपोर्ट भेजे गए थे, सैंपल्स की जांच की रिपोर्ट अभी आनी बाकी है, लेकिन ऊपरी असम के कई इलाकों में एक पैनिक सा माहौल भी है, हम उस पर भी चर्चा करेंगे। हमारे साथ मुद्दा में चर्चा के लिए आज उपस्थित है वरिष्ठ पत्रकार रविशंकर रवि, हमारे साथ डॉक्टर संगीता गोस्वामी है मनोचिकित्सक, संगीता दत्ता है हमारे साथ मनोचिकित्सक, और देहरादून से हमारे साथ ARUNACHAL प्रदेश के स्टूडेंट जुड़ेंगे जो लंबे समय से वहाँ पे लॉकडाउन के चलते फंसे हुए हैं। हम कोशिश करेंगे कि सूरत में जो असम के कारीगर फंसे हुए हैं उनसे भी हम बात करेंगे। चूँकि केंद्रीय गृह मंत्रालय का जो निर्देश आया है, एक तरह से लोगों में खुशी की लहर देखी जा रही है जो दूसरे राज्यों में फंसे हुए हैं, लेकिन राज्यों के लिए चिंताएं बढ़ गई है क्योंकि भारी संख्या में जब लोग आएंगे तो वहाँ भी रख रखाव की व्यवस्था होगी, क्वारंटाइन की व्यवस्था होगी और एक पैनिक सा सिचुएशन होने वाला है। हालांकि इसके लिए राज्य सरकारें तैयारी कर रही है, पूर्वोत्तर राज्यों में खास तैयारी जारी है। रवि जी से शुरू करता हूँ, जो कल एमएचए का गाइडलाइन आया है आवागमन के लिए इंटर स्टेट, इससे छात्र, मजदूर, कारीगर और दूसरे लोग जो अलग-अलग राज्यों में फंसे हुए हैं उनके लिए एक सहूलियत की खबर तो है, लेकिन राज्य सरकारों की भी थोड़ी कहीं ना कहीं चिंताएं बढ़ जाएगी। असम की ही बात लीजिए, आज जिस तरह से चार अचानक मामले आ गए और इनका कोई तबलीगी जमात से ना कोई रिलेशन था और ना ही ये क्वारंटीन सेंटर में रहे हुए लोग हैं, आ, क्या कहेंगे?
नहीं, देखिए, पहली बात तो ये कि ये बंगाईगांव से जो खबर आई है निश्चित रूप से चिंता का विषय है ये, क्योंकि बंगाईगांव में अभी तक इस तरह की घटनाएँ नहीं हुई थी और चार नए मामले आए हैं। ये अलग बात है कि असम में अभी भी स्थिति बहुत डेंजरस जिसको बोलते हैं वो भयावह स्थिति नहीं है। लेकिन एक अच्छी बात ये है रंजीत जी कि गृह मंत्रालय ने एक जो नया दिशा निर्देश जारी किया है उसमें उसने इंटर स्टेट ट्रांसपोर्ट की सलाह दे दी है।
जी।
सबसे बड़ी पहले सबसे बड़ी परेशानी ये थी कि देखिए बहुत सारे लोग विभिन्न जगहों पर अनायास फंस गए हैं। आ, उनके उनके वहाँ पर ना तो रुकने की कोई योजना थी, इस तरह के भी बहुत सारे लोग हैं। कुछ तो स्टूडेंट हैं, मजदूर हैं, उनकी बात, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो किसी काम से कहीं पर गए थे और वो वहीं पर फंस गए। तो उसको देखते हुए गृह मंत्रालय ने जो एक नया निर्देश जारी किया है यह बहुत ही आ, मुझे लगता है सुखद है। अब रही उसको आप ऑपरेशनल कैसे करते हैं, उसको सॉल्व कैसे करते हैं। असम की ही बात करें तो एक उसके लिए एक प्रक्रिया तय होगी। पहले तो अनुमति नहीं थी, अब अनुमति हुई है। जैसे अभी इंट्रा स्टेट हुआ, एक एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में लोगों का आना जाना शुरू हुआ है। मेघालय में भी जितने ग्रीन जोन थे उनके बीच में इंटर इंटर डिस्ट्रिक्ट जो आना जाना है उसको खोल दिया गया है।
जी।
तो अब ये राज्य सरकारें तय करेंगी कि आ, उनको कैसे लाया जाए, कैसे क्वारंटाइन किया जाए। ये जो कोटा से बच्चे आए उनको रोका गया। अब हजारों हजार लोग एक साथ लाना संभव नहीं है, ये सारी व्यवस्था। अब जैसे कल ही का मैं उदाहरण देता हूँ, ये जो कोटा से जो बच्चे आए और यहाँ पर असम आए और उन बच्चों को लेकर जो बसें आईं, तो उसी बस में जो GUWAHATI या आसपास के इलाके में जो प्रवासी राजस्थानी फंसे हुए थे उनको भेजने की व्यवस्था हो पाई। और ये और इस तरह की जो सुविधाएं हैं उसका उपयोग करना चाहिए। आ, मैं धन्यवाद देना चाहूँगा पीतराम केडिया को, जिन्होंने सबसे पहले ये उनके माथे में ये बात आई कि जब खाली बस आ रही है तो यहाँ जो फंसे हुए हैं, जैसे ब्राह्मण भवन में राजस्थान के दो जूनियर डॉक्टर फंसे हुए थे जो किसी प्रसूति महिला को लेकर यहाँ पहुँचाने आए थे और लॉकडाउन हो गया, वो यहाँ पर फंस गए। तो इस तरह की जब पहल हो रही, और देखिए फिर राज्य सरकार, असम सरकार ने उसमें मदद की, नोडल अधिकारी एपी तिवारी और इन सारे लोगों ने उनकी लिस्ट बनी और वो अढ़ाई सौ लोग आज बिहार पार करने जा रहे हैं और वो अपने इलाके में। तो इस तरह की जो सुविधाएं हैं, जिस तरह से पीतराम जी ने किया या और भी लोग कर रहे हैं, ARUNACHAL में असम के कई सारे लोग, तिनसुकिया के लोग फंसे हुए हैं। नागालैंड में उस दिन भी जो दो दिन पहले आपके साथ चर्चा हो रही थी तो बात हो रही थी कि दीमापुर में वो आदमी फंसा हुआ है, उसको बस असम में आना है।
जी।
तो ये जो इंटर स्टेट जो ट्रांसपोर्ट की सुविधा गृह मंत्रालय ने जो निर्देश दिया है, अब राज्य सरकारों को, जैसे बिहार के बहुत सारे लोग, सबसे बड़ी समस्या बिहार के साथ है, बहुत सारे लोग छात्र भी हैं और मजदूर भी हैं, वो अलग-अलग इलाकों में फंसे हुए हैं।
जी।
तो अब बिहार में जो इंफ्रास्ट्रक्चर है हेल्थ डिपार्टमेंट का, उसमें एक साथ हजारों लोगों को समेट पाना बड़ा मुश्किल है। तो मुझे लगता है कि इलाका वाइज, शहर वाइज इस तरह का एक प्रोसेस और उसमें ट्रांसपोर्ट में भी सुविधा होगी। जब एक अहमदाबाद से कभी छात्र आए या मजदूर आए, सूरत से आए, अलग-अलग, अब उसको कैटेगराइज करना होगा और तब आ, मुझे लगता है कि इस सुविधा का सही उपयोग हो पाएगा।
जी हाँ, रवि जी आप बोल रहे हैं और इसके लिए जो गाइड एमएचए का गाइडलाइन उसमें कहा गया कि दो राज्यों को दो राज्यों का परस्पर मतलब सहयोग होना होगा इसमें।
हम्म।
लेकिन लोगों से मैं ये अपील कर रहा हूँ जो ये कार्यक्रम देख रहे हैं, ये स्टेट गवर्नमेंट का मैटर है, आप अपने आप फैसला नहीं ले सकते हैं। ये बहुत ध्यान देने वाली बात है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
आप अपने आप अरेंज करके सोच रहे हैं कि मैं निकल जाऊंगा तो आपको बहुत मुश्किल का सामना करना पड़ेगा। हो सकता है नियमों का उल्लंघन के चलते आपको जेल भी हो सकता है। मैं एक बार फिर अपने दर्शकों से बता रहा हूं कि दो राज्यों के सहमति जब होगी तब राज्य सरकारें आपको ले, ले जाने की व्यवस्था करेगी। आप अपनी ओर से बिल्कुल प्रयास मत कीजिएगा और आप जो प्रयास करेंगे वो सिर्फ ये सूचित करने की बात होगी।
नहीं, और अब आपको बताऊं रंजीत, ये जो अपने मन से आप जा भी नहीं सकते हैं।
जी।
असम की सीमा आपको असम की पुलिस ही नहीं घुसने देगी, और अगर असम की पुलिस को पार करके उस पार गए तो बंगाल की पुलिस नहीं घुसने देगी।
एग्जैक्ट
इवन ये जो राजस्थान बसें जा रही हैं, असम सरकार की सहमति से जा रही हैं और राजस्थान सरकार की सहमति से जा रही हैं, लेकिन उनको बंगाल चेक गेट पर रोका गया। बिहार में कई जगह पर उन बसों को रोका गया। ऐसा नहीं है कि आप अपनी गाड़ी उठाए और यहाँ से जहाँ आपको जाना है अपने गंतव्य तक पहुँच गए, बिल्कुल नहीं। आपको उसके लिए दोनों राज्य सरकारों की अनुमति चाहिए होगी।
जी, और इसके लिए सिर्फ बस की व्यवस्था की गई है। बस के अलावा आप अपने राज्य अपने घर वापस नहीं जा सकते हैं। आपको सरकार एक सुविधा दे रही है। जैसे हमने शुरुआती के दिनों में देखा था दिल्ली में और मुंबई में जिस तरह से अफवाह फैली कि ट्रेन चलेगी, बसें चलेंगी, हजारों की हजारों संख्या में लोग वहाँ बस बस अड्डों पर पहुँच गए थे, एक पैनिक सिचुएशन हो गया था।
जी।
ऐसा नहीं है, सिस्टमेटिक है, आपकी बारी आएगी। इसके लिए आपको पहल सिर्फ ये करनी है कि आपको अपनी जानकारी सरकार के साथ साझा करना है। हमारे साथ संगीता दत्त जुड़ी हुई है, मनोचिकित्सक है। अ, हमने जो दिल्ली और मुंबई में जो केसेस देखे थे कि किसी ने बोल दिया कि आज से बसें चलेगी और चली भी थी कुछ देर के लिए, और ऐसा सिचुएशन बिल्कुल नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
रवि जी जैसा करें फेज वाइज, तो ऐसे में चूंकि 45 दिन, चालीस पचास पैंतालीस दिन से ज़्यादा हो चुके हैं प्रैक्टिकली लॉकडाउन तो खैर छत्तीस सैंतीस दिन है आज।
हाँ जी, हाँ जी।
अ, कैसा होता है मनो लोगों के मन में, क्योंकि घर जाने की जल्दी होती है, बहुत सी चिंताएं भी होती है।
यहाँ तो हर एक इंसान बहुत स्ट्रेस्ड आउट है। जो लोग घरों में हैं, लॉकडाउन को, लॉकडाउन का पालन कर रहे हैं, वो लोग भी स्ट्रेस में हैं, क्योंकि घर पे रहना एक तो आदत की बात है, लेकिन आदत से भी बड़ी चीज़ ये है कि बहुत लोगों के पास, जो लोग नौकरी नहीं करते हैं, सैलरीड नहीं है, उनके पास अब ये चिंता है कि आगे जाके हम लोग क्या करेंगे, फैमिली को कैसे चलाएंगे, ई एम आईज़ कैसे भरेंगे, ये सब आ गया है। तो दो नंबर चीज़ है कि बोंगाईगांव में जो चार केसेस आ गए हैं, उनका कोई तबलीगी जमात या कोई ऐसे नोन कॉन्टैक्ट्स अभी तक हम लोगों को पता नहीं है, जिसके कारण लोग काफ़ी चिंतित हैं, क्योंकि अगर ऐसे ही केसेस बढ़ते गए या डिटेक्टेड होते गए तो सिचुएशन तो अलग ही होगा, लॉकडाउन भी बढ़ेगी और इंसान लॉकडाउन की वजह से जो जो प्रॉब्लम्स हो रहा है वो भी बढ़, बढ़ने वाली है तब। अब तीसरी जो बात है, जो, जो लोग वापस, जैसे कि स्टूडेंट्स हो, लेबरर्स हो, माइग्रेंट लेबरर्स हो, वो लोग वापस आ रहे हैं, तो आ, वो तो हाँ, परसों से कल से तो बहुत वो लोग खुश है कि घर जाने को मिल रहा है, घर जाएंगे। जैसे कि अभी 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 रवि जी ने बताया कि उसमें भी एक प्लान है, उसमें भी कुछ नियम है, रजिस्टर भी करना होता है, ऐसा नहीं कि नाम वहाँ रजिस्टर कर, करवाना होता है। तो आ, सब पालन करके आ, वो लोग फाइनली घर पहुंचेंगे और उसमें क्वारंटीन की भी बात है, बीच में उन लोगों को क्वारंटीन में डाला जाएगा। तो ये अलग-अलग लोग, अलग-अलग, हर एक लोग, अगर ये जो बाहर फंसे हुए थे, हाँ, उनके मन में अब थोड़ा सा शांति, थोड़ा सा सुख तो है कि घर वापस जाने हम लोग जाएंगे, लेकिन ऐसा भी नहीं कि आ, हर एक इंसान रिलैक्स्ड है, क्योंकि वो लोग आएंगे। सरकार के लिए भी ये एक नई चैलेंज है। हो सकता है कि you know एक, एक नया वेव ऑफ इन्फेक्शन आए फिर से, क्योंकि हम लोग अगर थोड़ा इतिहास को देखें तो, तो 1918 में जो स्पेनिश फ्लू का वो जो हुआ था, वहाँ भी एक बार ऐसा हुआ था कि फर्स्ट वेव जो आया था उसको हम लोग कंट्रो-, लोग कंट्रोल कर चुके थे सरकार, कि उसके बाद लोग बहुत खुश हो गए थे कि चलो हम लोग तो बच गए, बहुत लोग मरे भी थे। उसके बाद एक सेकेंड वेव आई थी, उसमें भी काफ़ी सारे लोग मारे गए। फिर एक थर्ड वेव आई थी और हिस्ट्री बताता है कि दो सालों तक लगातार ये स्पेनिश फ्लू चला। तो हमें अब तक पता नहीं कि ये जो COVID19 है ये कब तक चलेगी और आगे जाके जैसे कि हमें एक्चुअली, हम लोग जो अंग्रेजी में बोलते हैं ना, we have to live one day at a time, हर एक एक दिन को हाथ में लेके शॉर्ट टर्म पॉलिसीज बना के प्लान्स करके हमें आगे बढ़ना है और हर, हर मोमेंट हमें याद रखना है कि गाइडलाइंस मान के चलना है, कुछ भी उल्लंघन नहीं करना है,
जी।
और एक चीज, मैं संगीता जी, आपने जो बातें कही बहुत सही बात की कि हमें जो स्थिति है, ये जो CORONAVIRUS है, ये एक दो दिन में नहीं जाने वाला, कई
नहीं जाने वाला,
जी हाँ, और
साल लगेंगे
वो हमें
बिल्कुल।
और हमें इसके साथ जीने का, इसके साथ चलते हुए अपने आप को खुद को बचाने का तरीका तय करना होगा।
एक्सेप्ट करना होगा। एग्जैक्टली, एग्जैक्टली।
जी हाँ, बिल्कुल। और केंद्र सरकार ने भी आशंका जो जताई है वो बहुत भयानक है। अगर हम अभी से खुद को सुरक्षित नहीं रखते हैं, नियमों को नहीं नियमों का पालन नहीं करते हैं तो जून जुलाई में जो है स्थिति बहुत भयानक हो सकती है।
हाँ।
इसलिए हर एक का कर्तव्य होता है कि अपने आप को सुरक्षित रखें और जो भी गाइडलाइन दिए गए हैं उसका पालन करें। मैं आप लोगों को, दर्शकों से एक बार फिर कह रहा हूँ कि केंद्रीय गृह मंत्रालय ने जो गाइडलाइन दिया है, जो दिशा निर्देश दिया है, उसके अनुसार दो राज्य सरकारें ये तय करेगी और आपके आने जाने की जो व्यवस्था है बस से होगी, सिर्फ बस से। आप अपना वाहन का इस्तेमाल नहीं कर सकते और आपको वहाँ पे आवेदन करना होगा कि मैं आना चाहता हूँ। बिना आवेदन के भी अगर आप मान लीजिए अपना 20-25 लोग मिल के एक बस तय कर लेते हैं, एक बस को किराए पे ले लेते हैं, रिक्स लेके आते हैं, तब भी आपके लिए नुकसानदेह साबित होगा क्योंकि आपको जेल की हवा खानी पड़ सकती है।
हम्म।
इसीलिए केंद्रीय केंद्रीय गृह मंत्रालय ने जो दिशा निर्देश दिया है उसका बेहद पालन करना जरूरी है। और आपको बता दूं, अगर आप इस वक्त ARUNACHAL में हैं, नागालैंड में हैं या केरल में है, किसी भी अलग राज्य में है और अपने गृह राज्य में जाना चाहते हैं तो वहाँ की वहाँ से उस राज्य से बस चलेगी। मान लीजिए आप आसाम के हैं और आप केरल में रह रहे हैं तो असम से बस जाएगी आपके लिए।
हम्म।
असम से जब बस पहुंचेगी तब आपको लेके आएगी। ये ध्यान में रखिएगा। आप अपनी ओर से कोई प्रयास मत कीजिएगा। प्रयास आपको ये सिर्फ करना है कि आप अपने अपना नाम जो है रजिस्टर करवाइएगा। ऐसे बहुत
ये कम से कम लोकल पुलिस स्टेशन में।
जी हाँ, ये प्रक्रिया शुरू भी हुई है Ravi ji.
हाँ हाँ।
Local police station ये तथ्य ले रहे हैं और और लेंगे। और हमारे साथ इस वक्त डेनियल टावो जो ARUNACHAL देहरादून स्टूडेंट यूनियन के अध्यक्ष है, वो हमारे साथ जुड़ चुके हैं। डेनियल, कार्यक्रम में आपका स्वागत है। कल जो MHA ministry of home affairs का जो गाइडलाइन आया है, निश्चित तौर पर आप लोगों को खुशी हुई होगी क्योंकि आप लोग को घर आने का एक मौका मिल रहा है। क्या कहेंगे?
हाँ जी, इन इन इनको तो जो आ, जो हम लोग सेंट्रल गवर्नमेंट जो डिसीजन बनाया है उससे तो हम बहुत खुश है। पर ये है कि अभी हमारे यहाँ पे देहरादून पे रेड जोन रेड जोन माना गया है ये एरिया पे, तो इसे अभी तो तकलीफ हो रहा है। हमने आज हमारे वहाँ के नोडल ऑफिसर, ARUNACHAL प्रदेश के जो नोडल ऑफिसर हमारे रोमिल सर से बात किया था, उसने भी ट्राई तो कर रहा है कि हमें वापस लेके आने के लिए। अभी हमने हम हमारे सीएम सर से भी रिक्वेस्ट करते हैं कि जल्द से जल्द प्रबंध करें, क्योंकि ये COVID19 कब तक चलेगा पता नहीं है, क्योंकि यहाँ पे बहुत लार्ज अमाउंट में स्टूडेंट फंसा हुआ है, क्योंकि यहाँ पे हमारे हर तरफ से परेशानी हुआ है। अब एलपीजी से लेके राशन पानी सब पे परेशानी में हम लोग फंसा हुआ है यहाँ पे। इसलिए हम हमारे यहाँ के हमारे सीएम सर को भी रिक्वेस्ट करते हैं कि जल्द से जल्द प्रबंध कीजिए बोल के, क्योंकि देहरादून अभी रेड जोन एरिया में माना गया है, इसको डाला गया है, इसलिए तो अभी यहाँ पे थोड़ा मुश्किल हो रहा है कि कैसे जाना है बोल के।
डेनियल, हमें जो हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन है, आप रेड जोन से आए या ग्रीन जोन से आए, किसी भी बाहर से जब आएंगे तो ARUNACHAL प्रदेश का जो बॉर्डर इलाका होगा वहाँ पे क्वारंटीन सेंटर बनाया गया है। आप लोगों को वहाँ पहले रखा जाएगा, आप लोगों की जांच होगी, उसके बाद फिर आपको घर भेजा जाएगा। तो निश्चित तौर पर हम भी ARUNACHAL प्रदेश सरकार से यह आग्रह करते हैं कि आपके जो स्टूडेंट्स देहरादून हो या अलग-अलग जगह में फंसे हुए, कम से कम उनको लाने की व्यवस्था कीजिए, क्योंकि एक मानसिक रूप से एक तनाव भी होता है। डेनियल, मैं आपसे और पूछना चाहता हूँ, हमने जब इससे पहले आपसे बात की थी तो आपने कहा था कि लॉकडाउन के पहले फेज़ में आप लोगों को देहरादून का जो एडमिनिस्ट्रेशन है वहाँ का लोकल, उन्होंने मदद किया था और उसके बाद आपने लोगों ने फिर अप्लाई किया था। अभी क्या स्थिति है, पूरी पूरा सहयोग मिल रहा है आप लोगों का, सपोर्ट?
जी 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 पूरा हमें तो सहयोग मिल रहा है देहरादून गवर्नमेंट का थ्रू से, और हमारे कुछ आर आर एस कार्यकर्ता भी इसमें शामिल है हमें मदद करने में। तो अभी हमें तो कुछ तकलीफ तो नहीं हो रहा है वैसे, बस थोड़ा एलपीजी का थोड़ा तकलीफ है, क्योंकि हमें यहाँ पे देहरादून पे ये हमारे नॉन नॉन देहरादून रेसिडेंटल को यहाँ पे एलपीजी दिया नहीं जाता है, तो इसमें हम लोग थोड़ा प्रॉब्लम चल रहा है एलपीजी के चक्कर में।
जी हाँ बिल्कुल, ये खुशी की बात है कि देहरादून सरकार आपकी मदद कर रही है। निश्चित तौर पर आपके मुख्यमंत्री आप लोगों को लेकर बहुत चिंतित है, ज, ज, जो हमें जानकारियाँ मिली है, और निश्चित तौर पर आप लोगों के लिए आप लोगों के लिए व्यवस्था करेगी। डेनियल, हमारे साथ डॉक्टर संगीता दत्त जुड़ी हुई है, मनोचिकित्सक, साइकिट्रिक्स है। आप कोई सवाल करना चाहेंगे उनसे?
अ, ये हम ये सवाल करना था कि हेलो मैडम।
हाँ हेलो डैनियल।
जी मैडम, आपसे एक सवाल था कि मतलब ये COVID19 कब ये इसका वैक्सीनेशन मिलने कोई चांसेस है या ये और आगे बढ़ते रहेगा ये लॉकडाउन?
ये बोलना बहुत मुश्किल है डैनियल, क्योंकि हर एक इंसान अभी उसी का इंतज़ार में है कि कोई वैक्सीन निकले और COVID19 एकदम से ख़त्म हो जाए दुनिया से। अमेरिका में या भारत में भी कई सारे देशों में इसकी कोशिश लगातार जारी है, लेकिन अभी तक कोई ऐसे इफ़ेक्टिव वैक्सीन निकला नहीं है। क्योंकि वैक्सीनेशन से पहले ट्रायल्स होना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि हर एक वैक्सीन का फिर साइड इफ़ेक्ट्स भी होता है। ऐसा नहीं कि एक वैक्सीन निकल गया और लोगों के लोगों पर इस्तेमाल करना शुरू हो गया, ऐसा तो नहीं होता है। तो फेजेस में, अलग-अलग फेजेस में ट्रायल्स होते हैं, phase one trial, phase two trial, ऐसे ट्रायल्स होते हैं। जब हंड्रेड परसेंट गारंटीड होता है कि इंसान में ये वैक्सीन सेफ होगा, तभी तो वो वैक्सीन के आकार में यूज़ कर, इस्तेमाल किया जाता है। तो उसके लिए काफ़ी हमें इंतज़ार करना पड़ेगा शायद, लेकिन फिर भी ईश्वर से यही प्रार्थना है कि जल्द से जल्द एक वैक्सीन निकले और COVID19 का जो ये, ये एक महामारी है उससे हम लोग सब लोग बच जाए। Let's hope for the best.
Daniel, आप हमारे साथ बने रहिए, आपसे और भी कुछ पूछना होगा तो आप पूछ सकते हैं।
जी मैम।
इस वक्त हमारे साथ जो है इम्फाल से शरद चंद्र ब्यूरो चीफ है हमारे, वो जुड़ रहे हैं। शरद, मौसम शायद अच्छा नहीं है, लेकिन लोगों के दिल में एक खुशी ये है कि एमएचए का जो गाइडलाइंस आया है तो इसके तहत अब बाहर से जो मणिपुर के लोग हैं उनको उनको वापस लाने की व्यवस्था की जाएगी आपके सरकार की ओर से। तो मैं ये जानना चाहता था कि मणिपुर से कितने लोग ऐसे होंगे, स्टूडेंट, वर्कर्स या बिजनेसमैन जो देश के अन्य भागों में फंसे हुए हैं?
रंजित, अभी तक ये माना जा रहा है कि कम से कम बीस हजार की करीब करीब होंगे जो वापस आना चाह रहे होगा। और ये, ये चीफ मिनिस्टर की एक वेबसाइट है तेंगवांग करके, उस वेबसाइट में जिस जिसने बाहर में रहते हुए उनको जो पैसे की जो मॉनिटरी फाइनेंशियल असिस्टेंस जो दिया गया था, उसमें लगभग तीस हजार लोगों ने उस पर एप्लीकेशन डाला हुआ है और लगभग करीब करीब बीस हजार लोगों को पैसे के लिए पैसे, पैसे उनके अकाउंट में, उनके खाते में पैसा भी डाल दिया गया। और उस हिसाब से देखा जाए तो करीब करीब कम से कम बीस हजार लोग ऐसे होंगे कि मणिपुर वापस आना चाहेंगे। भारत की हर जगह कोने कोने पर, जगह जगह पर, शहर पर जो अभी लॉकडाउन के कारण जो फंसे हुए हैं वो घर नहीं आ पा रहा है, उसके लिए उसको घर ले आने के लिए सरकार की तरफ से प्रतिक्रिया अभी भी अभी चल रही है। और हो सकता है कि ये दो आने वाले दो दिन में करीब करीब पूरा पूरा की पूरे जो संख्या जो है जो वापस आना चाहेंगे उसकी पूरा संख्या जो है वो करीब सरकार को दो दिन और शायद लगेगा कि बता पाने में।
जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल शरत, आप सही कह रहे हैं, क्योंकि कल रात को ही एमएचए का ये ऑर्डर जो निकला है, कल रात को ही निकला है, तो लोग तो लोग जो है वो वो अप्लाई करना शुरू करेंगे तो ये संख्या बढ़ेगी।
अभी तक उनने पूरा संख्या जो बताने की स्थिति में नहीं है। और ये भी मैं बताना चाहूँगा कि कुछ बसें जो इम्फाल से जो कल रवाना हो चुकी है, जो GUWAHATI मणिपुर भवन में जो फंसे हुए हैं उसको निकालने के लिए, और शायद वो कल तक मणिपुर पहुंचने की संभावना है। रंजित।
जी हाँ, ये संख्या बढ़ेगी क्योंकि लोग अप्लाई करना शुरू करेंगे। आ, मैं ये जानना चाहता हूँ, एक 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 आंकड़ा तो आप दे रहे हैं बीस हज़ार से अधिक होगा, तो कैसी व्यवस्था उनको, पहले तो उन्हें क्वारंटीन किया जाएगा, तो कैसी व्यवस्थाएं की गई है वहाँ?
रंजित, मैं सबसे पहले कहना चाहूँगा कि जो संख्या जो है उसको आ, उसको पता चलने के लिए आ, जो मणिपुर की सभी विधायक, मणिपुर में 67 विधायक रहते हैं, 60 असेंबली कंस्टिट्यूएंसी है, हर एमएलए के हर एमएलए को ये जोमा ये जिम्मा सौंप दिया गया कि उनकी कंस्टिट्यूएंसी से कौन-कौन अभी बाहर रह रहे हैं, अगर बाहर रह रहे हैं तो कौन सा कौन सा कौन सा देश में कौन सा जगह पर रह रहे हैं, ये सब जानकारी अभी सरकार जुटाने की कोशिश में लगे हुए हैं। और रही बात क्वारंटीन की, क्वारंटाइन अभी ये कम्युनिटी लेवल जो कम्युनिटी जो हर कंस्टिट्यूएंसी में जो चाहे जो स्कूल हो चाहे वो कोई भी बिल्डिंग हो, उसमें जगह के हिसाब से वो अभी भी सर्वे चल रहा है कि जहाँ पर अगर क्वारंटाइन में लोग बाग रख पाएंगे या रखने की स्थिति में है तो सैनिटाइजेशन वगैरह उसका कैसे रहेंगे, ये सब अभी प्रतिक्रिया चल रही है। और ये सब पूरे होने में कम से कम आ, मेरे को लग दो तीन दिन और लगेंगे संख्या पता चलने में, और क्वारंटाइन डेवलप करने में आ, कम से कम एक हफ्ते के टाइम तो लगेंगे। रंजित।
जी हाँ, बिल्कुल एक हफ्ते का टाइम लगेगा, लेकिन जब लोग आएंगे तो भारी संख्या में लोगों का आना शुरू हो जाएगा। मैं जो सवाल करने जा रहा हूँ, आप एक उस पर मेरे ख्याल से आप इस पर नज़र बनाए हुए हैं, फिर भी मैं पूछना चाहता हूं कि मणिपुर के ही कई इलाकों से ऐसी खबरें आई कि लॉकडाउन के नियमों का उल्लंघन कर जो छोटे-छोटे व्यवसायी है, फार्मर है वो अपना सामान बेचने के लिए निकले थे, रात को भी निकले थे। कहीं ना कहीं कैश की कमी है उनके पास और खाद्य सामग्रियों की कमी है, और ऐसे में और लोग जब आ जाएंगे तो ये, ये जो प्रॉब्लम है फूड का ये बढ़ने वाला है। इसके लिए कैसी तैयारी कर रही है आपकी सरकार?
रंजीत, सबसे पहले मैं दर्शकों को ये बताना चाहूँगा कि जब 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 ये COVID19 जब संक्रमित जब होता है तो संक्रमित होने की अगर खबर आ, मिल जाता है ये आ, ये न्यूज़ चैनलों के ज़रिए तो लोगों को डर लगना शुरू होता है और बाहर बिल्कुल आ, नहीं निकलते। जब मणिपुर में COVID19 के जो भी दो पेशेंट थे वो डिस्चार्ज हो चुके हैं, ये उनकी स्वास्थ्य में सुधार आने के बाद तो लोगों को ये लगता है कि मणिपुर एकदम CORONAVIRUS फ्री हो गया, लेकिन CORONAVIRUS फ्री कहना बहुत मुश्किल है। हाँ, हालांकि zero COVID nineteen case state Manipur बन चुका है, उसमें कोई दोहराई नहीं है। फिर भी संक्रमण की दर जो है हमेशा उसको आ, उसको सीरियसली लेना चाहिए और सावधानी बरतना चाहिए। और हालांकि जो आप जो कह रहे हैं जैसे दूरदराज इलाके से जो सब्जी वगैरह, हरे सब्जी जो पहुंचाने की जो है, हाँ, गांव ये फार्मर किसानों को ये भी डर है कि उनकी फसल जो है एक बार वेजिटेबल वगैरह फल वगैरह जो है तो पकने के बाद ज़्यादा दिन रखने लायक नहीं रह जाते। हालांकि हर जगह पर कोल्ड स्टोरेज की सुविधा भी नहीं है, तो उन लोग तो चाहेंगे कि वो आ, वो रहीसी मतलब ये आ, जो पॉपुलेशन ज़्यादा यहाँ पर सिटी एरिया में ला करके उनका बिक्री करना, यही उनकी आ, यही उनकी आ, मंशा है। इसमें कोई गलत मंशा नहीं है। आ, बेचना चाहेंगे और खरीद खरीद खरीदारी भी बहुत है, लोगों के पास कमी है। हालांकि ये आ, समय ऐसा है कि कमी जो है उसको भी हम साथ में आ, मतलब झेल करके रहना चाहिए। ऐसा नहीं कि जो नॉर्मल टाइम में जो भी मिल रहा था वो COVID19 के चलते हुए लॉकडाउन में वो सब मिलेगा, ऐसा तो नहीं है। फिर भी किसानों की समस्या और लोगों की समस्या यहाँ पर समझना ये भी जरूरी है।
शरद, शरद मैं ये पूछना चाह रहा हूँ, शरद मैं ये पूछना चाह रहा हूँ, जो एसेंशियल कमोडिटीज़ है, एसेंशियल कमोडिटीज़ फिलहाल मौजूद है, और जब बाहर से एक सप्ताह या दस दिन तक ये जो बाहर के लोग, बाहर से लोगों का आना चालू होगा तो निश्चित तौर पर उनके लिए भी, उनके लिए भी फूड की ज़रूरत पड़ेगी, खाने की ज़रूरत पड़ेगी।
रंजित।
क्या पर्याप्त मात्रा में सब कुछ मौजूद है या तैयारी इसकी कैसी की जा रही है?
रंजित, मैं सबसे पहले ये कहना चाहूँगा कि 60 परसेंट कम से कम सात प्रतिशत जो है मणिपुर की एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट जो सबसे यहाँ पर चावल चावल सभी खाते हैं, ये चावल जो है 60 परसेंट मणिपुर का ये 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 किसानों के जरिए ये सब यहाँ पर उगवाता है। तो बाकी रही बात जो 40 प्रतिशत जो बाहर से ले आते हैं, हालांकि मणिपुर में जो अभी बाहर में रह रहे हैं करीब करीब बीस लोग कम से कम, अगर वो वापस भी आ जाएगा तो ऐसा स्थिति शायद देखना पड़ेगा। ये देखने की बात है, अभी कहना मुश्किल है, लेकिन मेरे को लगता है कि इतना इतना ज़्यादा परेशानी की परेशानी होने की शायद ज़रूरत नहीं है।
जी हाँ, जी हाँ, आप वो तो लोगों की संख्या जब आएगी तब एक नई स्थिति उत्पन्न होगी रहने खाने पीने की, इस पर हम तब आपसे चर्चा करेंगे।
और सभी लोग कह रहे हैं कि मणिपुर में पर्याप्त मात्रा में उनका उनका उनकी साथ चावल और ये सारी हरी सब्जी हर गांव में मिल जाता है।
एक बात, एक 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 सवाल है मेरे पास, असम और ARUNACHAL प्रदेश में जो है सुअरों की काफ़ी मौत हो रही है अज्ञात बीमारी के चलते, इसको स्वाइन फ्लू कहा जा रहा है, क्या मणिपुर में भी ऐसा कोई केस सामने आया है?
इसकी और बात भी हुई, लेकिन मणिपुर में ऐसा कोई भी जैसे स्वाइन फ्लू या बर्ड फ्लू ऐसा कोई भी अभी मामला मणिपुर में अभी आगे नहीं आया। रंजित।
जी हाँ बिल्कुल, तमाम जानकारियों के लिए और सुझाव के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। शरद चंद्र थे, मणिपुर की स्थिति बता रहे थे, वो वो कह रहे थे कि बीस हज़ार की संख्या तो है और ये संख्या बढ़ेगी, जो एक मणिपुर जैसे छोटे राज्य में, तो असम में तो चार पाँच लाख से ज़्यादा ही होगा जो बाहर रह रहे हैं।
जी।
संगीता जी हमारे साथ बनी हुई है, हम चर्चा करेंगे, लेकिन फिलहाल रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद मुद्दा में आपका स्वागत है। केंद्रीय गृह मंत्रालय का जो नया दिशा निर्देश आया है, इंटर स्टेट मूवमेंट शुरू की जाएगी, दूसरे राज्यों में फंसे लोग जो है अपने घरों में आ, वापस आ सकेंगे, लेकिन ये दो राज्यों के सहमति के बाद ही होगा और सिर्फ बस का इस्तेमाल किया जा सकेगा। आ, ऐसे में ARUNACHAL प्रदेश के जो लोग बाहर फंसे हुए हैं, उन, उन वो भी आना चाहते हैं। ARUNACHAL प्रदेश किस तरह की व्यवस्था कर रही है, इस पर अधिक जानकारी देने के लिए हमारे साथ सीधे जुड़े रही इंदु चुको। इंफा, इंदु चुको हमारे साथ ईटानगर से जुड़ रही है। इंदु, आ, कितने लोग होंगे जो ARUNACHAL प्रदेश से बाहर फंसे हुए हैं और उन, वो जब वापस लौटेंगे तो ऐसे में सरकार ने कैसी तैयारियां की है, क्या जानकारी है आपके पास?
एग्जैक्टली फिगर मैं आपको नहीं बता पाऊंगी, जो होम मिनिस्ट्री से अभी तक कोई नोटिफिकेशन नहीं आया, लेकिन रंजीत बहुत सारे हजार से ज़्यादा तादाद में स्टूडेंट्स होंगे, क्योंकि जब ट्वेंटी फोर्थ को लास्ट एयर सर्विस था तो बहुत सारे स्टूडेंट वहाँ नहीं जा पाया, नहीं पहुँच पाया ARUNACHAL प्रदेश में, और जिन्होंने भी प्लानिंग किया उनको भी कैंसिल करना पड़ा, क्योंकि अचानक ही ट्वेंटी फोर्थ को लास्ट जो एयर की हवाई अड्डा की जो सर्विस था तो वो बंद हुआ, और इवन ट्रेन का सर्विसेज भी यहाँ पे ऑलरेडी उससे आगे ही बंद हो चुका था GUWAHATI से। तो इसको लेके बहुत सारे बच्चे, जैसे मैंने आपको कहा हजार से ज़्यादा बच्चे बाहर पे होंगे, स्पेशली नॉर्थ और साउथ साउथ इंडिया में पढ़ने वाले।
जी हाँ इंदु, हजार से ज़्यादा बच्चे हैं, सिर्फ देहरादून में ही 300 से साढ़े तीन सौ बच्चे हैं। देहरादून में जो है डेनियल टबो प्रेसिडेंट है और ARUNACHAL देहरादून स्टूडेंट यूनियन हमारे साथ जुड़े हुए हैं। डेनियल, आप इंदु से कुछ पूछना चाहेंगे? ईटानगर से वो हमारी कॉरेस्पॉन्डेंट है।
जी जी बिल्कुल।
जी आप पूछ सकते हैं, इंदु सुन रही है आपको।
हाँ हेलो मैडम, इंदु मैडम जी, आपसे ये, ये सवाल पूछना था कि जो अभी जितने भी अभी जो बाहर में जितने भी स्टेट्स में जो बच्चे पढ़ रहे हैं, जो भी या पेरेंट्स या जो भी पब्लिक है जो ARUNACHAL प्रदेश के, अगर वो ARUNACHAL प्रदेश आएँगे तो उसको कहाँ में रखा जाएगा और कितना क्वारंटाइन सेंटर बनाया गया गवर्नमेंट ऑफ ARUNACHAL प्रदेश के द्वारा?
आ, इंदु, इंदु वो डैनियल पूछ रहे थे कि हजारों से हजा, हजारों स्टूडेंट है बाहर फंसे हुए हैं, वो अगर ARUNACHAL प्रदेश में वापस लौटते हैं तो ARUNACHAL प्रदेश ने कैसी तैयारियां की है, क्योंकि सुनने में ये आया है कि डायरेक्ट वो घर नहीं जा सकेंगे। डैनियल आपसे पूछ रहे हैं।
एग्जैक्टली जी बिल्कुल। तो डेनियल के लिए मैं ये बताना चाहूँगी कि यहाँ पे ऑलरेडी क्वारंटाइन फैसिलिटी दिया गया है और यहाँ जो इवन स्टेट कैपिटल में ही बहुत सारे जैसे पीटीसी, जैसे कि दो मेन जोन है जो बंदरदेवा से आने वाला और जो होलोंगी रूट से आने वाला, तो होलोंगी में भी ऑलरेडी क्वारंटाइन की सुविधा दी गई है और उसमें भी बंदरदेवा पीटीसी में भी पुलिस ट्रेनिंग सेंटर में भी दिया गया है। तो इसमें रंजीत ऐसा बात है कि टेन थाउजेंड मोर देन टेन दस हजार से ज़्यादा लोगों को सुविधा दिया जहाँ पे लोग क्वारंटाइन में रह सकते, उतना का मतलब अभी तक फैसिलिटी है। और एज फॉर द नीड, जैसे कि मैंने कहा लॉकडाउन के बाद बहुत सारे बच्चे आएँगे, बहुत सारे नॉट ओनली सिर्फ बच्चे ही नहीं लेकिन बहुत सारे लोग जो बाहर में काम करते हैं वो सब भी आएँगे। तो ऐसे अभी तक टेन थाउजेंड की फैसिलिटी है इनटेक रहने के। जैसे ही नीड का हिसाब में उन लोग और भी अगर गवर्नमेंट को लगे और ज़्यादा होंगे तो अकॉर्डिंगली और भी एक्सपेडाइट करके बढ़ाएँगे क्वारंटाइन सेंटर्स को। लेकिन हाँ, एक मैंडेटरी फोर्टीन डेज क्वारंटाइन सेंटर में ही रहना है।
डैनियल, कुल मिला के स्थिति यह है डैनियल की टेन थाउजेंड लोगों के लिए क्वारंटाइन की व्यवस्था की गई है बॉर्डरिंग एरिया में, एंट्री पॉइंट पे बांदरदेवा में सबसे बड़ा ये क्वारंटाइन सेंटर किया गया है पीटीसी में। तो निश्चित तौर पर जब आएँगे तो पूरी सुविधाएँ मिलेंगी। डैनियल हमारे साथ बने रहिए। और, और इंदु से जो मैं अगला सवाल पूछने जा रहा हूँ, शायद आपको भी थोड़ा बुरा लगेगा ये, और क्योंकि क्यों बुरा लगेगा वो आप मुझे बताइएगा नहीं, लेकिन शायद कहीं ना कहीं आपको थोड़ा दुख होगा। इंदु, ARUNACHAL प्रदेश में जो है सुअरों की काफ़ी मौत हो रही है, पीक की मौत हो रही है बीमारी के चलते, और शायद पीक के पोर्क के बिक्री पर बैन भी लगने वाला है या लग चुका है, क्या स्थिति है वहां पे?
जी बिल्कुल, ऑलरेडी ये एक्चुअली ये कोई नया बात नहीं है, लेकिन जैसे ही असम गवर्नमेंट में जैसे लास्ट वीक बहुत सारे सुअर की जो पिग्स के जो पॉपुलेशन है वो जब ज़्यादा डेथ्स हो रहा था रिपोर्ट में, तो ऐसे ही उसमें ARUNACHAL के गवर्नमेंट भी यहाँ से असम के गवर्नमेंट का द्वारा से सैंपल्स भेजा गया वो भोपाल में और इवन ये खानापारा सेंटर GUWAHATI में भी भेजा गया। तो as per the preliminary report ये पाया गया कि जो स्वाइन फीवर है, अफ्रीकन स्वाइन फीवर, तो as per the preliminary report ऐसा पाया गया कि ऐसा हो सकता है, लेकिन कंफर्म रिपोर्ट अभी तक जो मेन जो सेंटर है भोपाल में वहाँ वहाँ से अभी तक नहीं आया। और बहुत सारे जो स्पेशली पापुमपारे डिस्ट्रिक्ट और इनिशियली पापुमपारे डिस्ट्रिक्ट और ईस्ट सियांग डिस्ट्रिक्ट से भेजा गया सैंपल्स को। और as of now Ranjit no district no जो ज़िले है ARUNACHAL प्रदेश में उसमें भी वहाँ से भी सुअर की जो मौत हो रहे तो वहाँ से भी सैंपल्स भेजा जा रहा है। तो अभी इसमें कम्प्लीटली बैंड है, मार्केट में सारा बैंड है पोर्क कंजम्पशन कंजम्पशन का।
इंदु, आप हमारे साथ बने रहिए। असम के ऊपरी असम के कई जिलों में ये जो स्थिति भयानक होती जा रही है। LakhiMPUR से JITUMONI NEOG ने एक रिपोर्ट भेजी थी। जितुमणि पूरे बने हुए वो इस वक्त भी अंदरूनी गांव में हैं और इससे एक गांव से उन्होंने एक रिपोर्ट भेजी है, पहले वो देख लेते हैं आप।
हाँ, यहाँ पे देखा गया है LakhiMPUR में दो नदियाँ, वो रंगा नदी और ये सुबनसिरी में देखा गया है बहुत सारा जो सुअर का जो लाश है वहाँ पे देखा गया है और इसमें कार्रवाई चल रहा है। अभी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से भी कार्रवाई चल रहा है और आज इसके ऊपर एक मीटिंग भी बुलाया गया है। इसमें सारे जो ऑफिसर लोग हैं उन लोग के साथ ये बातचीत होगा कैसे इसको कंट्रोल कर सके, क्योंकि मैं अभी जो वेटरनरी डिपार्टमेंट का जो डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर उसके ऑफिस में हूँ, मैं उनके ऑफिस में हूँ और मैं उनके पास जाने के लिए कोशिश करेंगे करूँगा क्या क्या रिपोर्ट है वो जानने के लिए। मैं आपके पास आया हूँ, क्या रिपोर्ट है अभी तक?
अभी तो आज हमारा डिस्ट्रिक्ट ऑफिस में टास्क फोर्स का मीटिंग है, डीसी ऑफिस में टास्क फोर्स का मीटिंग होगा। उधर में हम लोग का एट मेंबर्स है और अभी हम लोग का पहले जितना कैजुअलिटी हुआ है गाहरी का अभी थोड़ा कम हो गया। आज लास्ट टू डेज में अभी कैजुअलिटी बहुत कम आ गया। अभी तक तो हम लोग का LakhiMPUR डिस्ट्रिक्ट में three hundred ninety seven numbers of dead carcass मिला था पिग का। अभी वैक्सीनेशन प्रोग्राम भी चल रहा है, गांव-गांव में चल रहा है।
गांव-गांव में
अभी थोड़ा कंट्रोल आ गया।
वैक्सीनेशन प्रोग्राम चल रहा है। और सर आपसे और एक बात हम जानने के लिए कोशिश करेंगे, क्योंकि नदिया में, नदी में देखा गया था रंगा नदी या वो ये जो सुबनसिरी रिवर में देखा गया था बहुत सारा ऐसे चूहे का जो लास्ट वहाँ पे देखा गया था। अभी ये सब बंद हो गया क्या सर?
पहले जो आदमी था गांव का वो जो डेड बॉडी था वो नदी में फेंक दिया था। अभी हम लोग का वो इंस्ट्रक्शन दे दिया, अवेयरनेस कैंप भी किया था गांव-गांव के, करके हम बोला था आपका जो डेड बॉडी है ये नदी में मत फैलाओ, फैलाने से दूसरा में भी आ जाएगा। इसलिए उसका बाद वो जितना डेड बॉडी मिला था वो सब हम लोग बेरिड करके दिया था।
अभी यही खबर है अभी तक, क्योंकि जो पहले का जो हालत था LAKHIMPUR में अभी कुछ सुधर गया है और जो ऑफिसर के मुताबिक जो उसको बोल, उस, उसके मुताबिक यही कहना है कि, कि अभी तक LAKHIMPUR में जो ऑफिशियली रिपोर्ट है उसके ऊपर यही कह सकते हैं 300 जो सुअर उसका मौत हो गया और उसके ऊपर जो अनऑफिशियली है वो उसका जो गिनती होगा वो थाउजेंड से भी ज़्यादा होगा। मगर इस वक्त एक महत्वपूर्ण बात यही है क्योंकि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन इसको बहुत गंभीरता से लिया है और जो मिनिस्टर से अभी जो डिपार्टमेंट का जो मिनिस्टर है उनसे जो निर्देश आया है कि हर ज़िले में से जहाँ जहाँ जो सुअर का मौत हो रहा है वहाँ टास्क फोर्स एक टास्क कमेटी फॉर्म करने के लिए और LAKHIMPUR में भी, LAKHIMPUR में भी ऐसा एक कमेटी फॉर्म होने के लिए जा रहा है।
ये जितुमनी बता रहे थे कि किस तरह के हालात है वहाँ पे। स्वाइन फ्लू की ही आशंका की जा रही है। इंदु ने निश्चित तौर पर सुना होगा असम में किस तरह के हालात हो रहे हैं। संगीता दत्त हमारे साथ बनी हुई है। एक तो COVID19 का खतरा और एक स्वाइन फ्लू, भले ही सुअरों में हो रहा है लेकिन लोग, लोगों के लिए भी स्थिति जो है बहुत बुरी है।
हाँ जी। हम्म। खतरा है।
तो क्या कहेंगे इसके बारे में?
हम्म। आ, जो परिस्थिति है इन दिनों उसके बारे में तो कुछ बोलना ही मुश्किल है, क्योंकि अभी जैसे कि मैंने बोला मानसिक तवाब, तनाव बढ़ा हुआ है, फिर भी हर एक इंसान को खुद को समझाना होगा अब कि जितना हो सके हम लोगों को करना है, गाइडलाइंस फॉलो कर, करके चलना है, कुछ भी उल्लंघन नहीं करना है, क्योंकि डिप्रेशन का भी जो है ना, हम लोग स्पेस नहीं है इसमें। हम लोग अगर सकारात्मक सोच लेके जिएंगे तो कुछ कर पाएंगे, और कुछ अगर कर पाते हैं तभी एक पॉसिबिलिटी रहता है कि हम लोग इस परिस्थिति से निकल पाएंगे।
जी। जी।
COVID19 का तो एक परिस्थिति था ही, उसके ऊपर ये स्वाइन फ्लू, तो आ, और पता नहीं आगे क्या फेस करना है हम लोगों को। अम, इसीलिए हम लोगों को मानसिक स्तर पे भी बहुत प्रस्तुत रहना है, प्रिपेयर्ड रहना है, ताकि कुछ भी हो जाए हम लोगों को सावधान रहना है। और आ, मुझे विश्वास है कि अगर हम लोग गाइडलाइंस फॉलो करें स्ट्रिक्टली तो कुछ भी हो हम उसका आ, सामना भी कर पाएंगे और इस परिस्थिति से निकल भी पाएंगे एक ना एक दिन।
जी हाँ, बिल्कुल। जी हाँ, इंदु, इंदु, जी।
और सबसे बड़ी बात एक है जो है कि हम लोग जिंदा है और स्वस्थ है, यही सबसे बड़ी बात है। ये हर एक इंसान को ध्यान में रखना है।
जी हाँ, जी हाँ, बिल्कुल। इंदु चुकू जुड़ी हुई है ईटानगर से। इंदु, एक तो कोरोना, CORONAVIRUS का जो खौफ है, डर है, और अब जो है स्वाइन फ्लू का भी खतरा जो है, तो ऐसे में ARUNACHAL प्रदेश के लोग जो हैं उनके मन में कैसी आशंकाएं हैं? आप निश्चित तौर पर लोगों से आपने बातचीत की होगी। COVID19 और स्वाइन फ्लू दोनों एक साथ, कैसी स्थिति है, क्या सोच रहे हैं लोग वहाँ?
जी बिल्कुल।
जी बिल्कुल रंजीत, ओनली स्वाइन फ्लू सिर्फ नहीं है, लेकिन ये अलग बात है कि स्वाइन फ्लू ये भी ऑफिशियली आया हुआ है नोटिफिकेशन, तो एक डर है लोगों का बिल्कुल। ऑलरेडी COVID19 को लेके बहुत सारे लोग ऑलरेडी बहुत परेशान है, कोई बहुत टेंशन में भी है इसको लेके, और इसको सिर्फ नहीं बहुत सारे और एग्जिस्टिंग बीमार ऑलरेडी जैसे कैंसर हो गया, किडनी डायलिसिस, ये सब बीमार भी है। तो अभी अचानक से 2-3 दिन पहले जो ये स्वाइन फ्लू, स्वाइन फ्लू या फीवर जो कहेंगे, तो इसका भी एक लोगों का डर है। तो अभी लेकिन जैसे ही स्पेशली जब बात कहेंगे ARUNACHAL प्रदेश में, तो अभी तक ऐसा कोई पॉजिटिव केसेस आया नहीं है। फॉर्चुनेटली मतलब जो आया था वो भी अभी नेगेटिव हुआ, तो जीरो केसेस है CORONAVIRUS को लेके। तो छोटा सा एक रिलैक्सेशन भी है लोगों का, और थोड़ा सा एटलीस्ट सेटिस्फेक्शन है कि, आ, कि एटलीस्ट लोग सेफ है। लेकिन फिर भी एक किस तरह से मतलब एक डर भी है कि आ, ये जो स्पेशली स्वाइन फीवर को लेके, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे लोग मांस खाते हैं, जो सुअर के मीट खाते हैं, तो उन सब के लिए भी अभी बैन कंजम्पशन में बैन होगा।
जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन इंदु, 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 आप, आप दो, आप एक, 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 एक मिनट के लिए आप शांत रहें, आप एक मिनट के लिए शांत रहें।
तो
आपके बैकग्राउंड से जो आवाज़ आ रही है ना, वो बहुत ही पूर्वोत्तर नॉर्थ ईस्ट की यही खासियत है। मैं प्रोड्यूसर से बोलूँगा कि साउंड को थोड़ा बढ़ाए, वो झिंगुर की आवाज़ है और इस माहौल में भी हम झिंगुर की आवाज़ को सुन पा रहे हैं। इंदु जी हाँ, इंदु आप खामोश रहिएगा और बैकग्राउंड की आवाज़ हम सुनना चाहेंगे, क्योंकि लोग परेशान हैं, तो ये नेचर का जो आवाज़ है झिंगुर की, निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं हमारे मन को थोड़ी शांति देती है। जी हाँ, शहरों में तो दुर्लभ है और बहुत बरसों तक हम ऐसी आवाज़ें सुन नहीं पाते हैं। इंदु, लोगों से आप सावधान रहने के लिए बोलेगा, क्योंकि आपका भी दायित्व बनता है, आप पत्रकार है तो किस तरह से गाइडलाइंस का फॉलो किया जाए और किस तरह से खुद को सुरक्षित रखा जाए, आप भी अपनी ओर से प्रयास कीजिएगा। हमारे चैनल की ओर से तो प्रयास रहता ही है। आप हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। रवि जी, बहुत टेंस है हम लोग, और इस तरह से जब हमें पूर्वोत्तर के हर राज्य में ऐसे, मतलब ये जो पृथ्वी शांत है, जिसकी वजह से हम आज स्टूडियो में बैठ के ये सुन पा रहे हैं। पहले दो मिनट में आप
देखिए, संगीता जी साथ हैं हम लोगों के, और मैं, मैं खुद मैं मानता हूँ और मैं ऐसा करता भी हूँ कि जब तनाव बहुत ज़्यादा हो जाता है तो या तो मैं किसी पेड़ के पास चला जाता हूँ या फिर मैं लंबी साँसें लेने लगता हूँ। ये मेरा अपना फार्मूला है या जो ट्रीटमेंट है।
इस वक्त तनाव हद से ज़्यादा है।
हम्म।
तनाव सिर्फ अपने काम का तनाव नहीं है। आमतौर से हम लोगों की अपनी लाइफ स्टाइल की वजह से तनाव होता था।
हम्म।
पहले भी हम लोगों ने, संगीता जी आपको याद होगा, इस तरह का डिस्कशन किया था।
डिस्कशन किया है।
लेकिन अब तनाव सिर्फ काम का नहीं है, तनाव अपने वजूद को बचाने का है। तनाव ये है कि सामने वाला से हम, वो कहाँ से आया है, कैसे आया है, क्या वो कोरोना है या क्या है, वो मेरी तरफ संदेह, ये सारी चीज़ें मुझे लगता है कि इससे बचने का और अपने मन को राहत देने का अभी भी आप निकल जाइए। और अब तो चूँकि लॉकडाउन है तो आप बहुत ज़्यादा नहीं, अपने कैंपस में, अपने नेचर में, छत पर प्रकृति के उन चेहरों को, और GUWAHATI के लोगों को खास करके ये सौभाग्य है कि जो भी अपने छत पर जाएगा, चाहे जिधर देखेगा, उसे पहाड़ियाँ दिखेंगी।
लॉकडाउन है तो जी। हरियाली ही दिखती है। जी।
तो नेचर ही अभी हमें मदद कर सकती है और हमें नेचर के साथ ही जीना होगा।
आप, आप एक मनोचिकित्सक हैं, इंदु के, इंदु जहाँ खड़ी थी वहाँ से आपने जो आवाज़ें सुनी उस पर एक मिनट के लिए बोलिए, उसके बाद हम मुख्य मुद्दे पर आएंगे।
हम्म। एक्चुअली असमीज में इसको जिली बोलते हैं।
जी।
हाँ, सो, uh, ये सब GUWAHATI में इतना तो हम लोग सुनते नहीं हैं, um, जब गांव में जाते हैं तब सुनाई देती है। और ये बहुत बड़ी बात है कि अभी तक प्रकृति, uh, हमें प्रकृति का जो वजूद है वो हमें दिखने को मिला अभी-अभी। तो इसीलिए जैसे कि रवि जी ने बोला कि क्योंकि मानसिक तनाव, तनाव बहुत ज़्यादा है, तो हम लोगों को ये, अ, सही वक्त है कि हम लोगों को प्रकृति की तरफ ही जाना है और जाके प्रकृति से कुछ सीखना है। अ, आज जो COVID19 का ट्रेजेडी है या महामारी है या कुछ और भी है, तो ये एक प्राकृतिक इम्बैलेंस की वजह से भी है। तो बहुत दिनों से जो हम लोग इंडस्ट्रियलाइजेशन आप बोलिए या कुछ भी बोलिए, जो इंसान का जो कर्म था उसके वजह से भी काफ़ी इम्बैलेंस क्रिएट हुआ था और आज उसी का फल हम लोग भुगत रहे हैं।
बिल्कुल।
तो इस, ये जो वक्त है हम लोग इससे सीखे कि आगे जाके प्रकृति के साथ एक संतुलन बना के ही हम लोग जी सकते हैं अच्छी ज़िंदगी। तो प्लीज़ सीखिए।
जी हाँ, हम विक्रम से जुड़ेंगे, लेकिन उससे पहले रवि जी बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये जो, अ, इंटर स्टेट आवागमन शुरू किया जाएगा, बस भा-, बहुत भारी संख्या में लोग हैं, ये एक राज्य की समस्या नहीं होगी, और ऐसे में सामाजिक संगठनों की भूमिका क्या होनी चाहिए सर?
जी। नहीं, नहीं, ये सभी राज्यों। मुझे लगता है कि अब समय आ गया है कि सामाजिक संगठनों की भूमिका तो रही है, जैसे राहत बांटना, इन सारे चीज़ों में इन्होंने बहुत बड़ी भूमिका निभाई है।
जी।
वैसे संगठन, वैसे समूह, वैसे लोग, उनको मैं सैल्यूट करता हूँ। अब ये जो नया सर्कुलर आया है इंटर स्टेट मूवमेंट का, इसमें इन सामाजिक संगठनों की बड़ी भूमिका है।
जी।
जैसे आ, मैं कोटा वाली बस का उदाहरण देकर मारवाड़ी सम्मेलन ने इसमें एक बड़ी भूमिका निभाई। पीतराम जी ने पहल की, लेकिन मारवाड़ी सम्मेलन ने इसको मुकाम तक पहुंचाया।
जी।
वैसे तमाम लोगों की सूची बनाकर प्रशासन को दे दिया कि ये ये लोग हैं जो जाना चाहते हैं, अब आप तय कीजिए, लोग ज़्यादा हो गए तो प्रशासन ने तय किया कि प्रायोरिटी किसकी है।
जी।
हर समुदाय का, हर प्रदेश के लोगों का संगठन GUWAHATI में भी है, असम में भी है, केरल के लोगों का है, तमिल के लोगों का है, पंजाब के लोगों का है, GUJRAT के लोगों का है।
जी। GUJRAT का है सर। जी।
तो ऐसे हम बिहार उत्तर प्रदेश है, पूर्वोत्तर हिंदुस्तानी सम्मेलन है, तो ऐसे सारे संगठन वैसे लोगों की सूची बनाएँ जो अपने प्रदेश में लौटना चाहते हैं, यहाँ फंस गए हैं, या फिर जो बाहर के लोग जो असम आना चाहते हैं, जो असम से जुड़े हुए विभिन्न संगठन हैं, वो ऐसी सूची बनाकर प्रशासन को दें।
बिहार उत्तर प्रदेश वालों का।
पुलिस थाने की तरफ से सूचनाएँ मांगी जा रही हैं। कई थाना प्रभारियों के मैंने व्हाट्सएप पर मैसेज देखे हैं कि अपने इलाके के इस तरह के लोगों की जानकारी दीजिए। तो अगर सामाजिक संगठन को पता है कि किस प्रशासन हर जगह नहीं पहुंच पाता है, प्रशासन को हर बात पता नहीं होती है कि कौन किसके घर में फंसा है। मेरे घर में कोई व्यक्ति फंसा हुआ है जो उड़ीसा जाना चाहता है, ये प्रशासन, ये हमारा दायित्व है कि हम लोकल, हम कहीं नहीं जा सकते हैं लॉकडाउन में, तो पास के पुलिस स्टेशन को हम बता सकते हैं कि भाई हमारे यहाँ इनका फ़ोन नंबर ये है, इनका नाम है, ये इस प्रदेश में जाते हैं। और मुझे लगता है कि पूरे असम में या नॉर्थ ईस्ट में इस तरह की जहाँ तक हमारा चैनल पहुँच रहा है ये, आ, उन तमाम संगठनों को अपने आसपास के इलाकों के ऐसे लोगों की सूची बनाकर प्रशासन और पुलिस को देनी चाहिए।
जी हाँ, बिल्कुल।
बिल्कुल।
संगठनों की भूमिका बहुत बढ़ जाती है और कम्युनिटी के हेड जो है उनको भी ये कोशिश शुरू कर देनी चाहिए कि आपके कौन-कौन से लोग कहाँ फंसे हुए हैं, उसकी एक सूची बना के स्थानीय प्रशासन को दे। स्थानीय प्रशासन की जहाँ तक बात कर रहे हैं तो हम सीधे SILCHAR की ओर रुख करेंगे। SILCHAR में कुछ अच्छी खबरें नहीं आ रही है लॉकडाउन के बीच भी। होलसेलर जो है मनमानी कर रहे हैं, प्रशासन क्या कार्रवाई कर रही है, इस पर अपडेट के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं SILCHAR से विक्रम सरकार। विक्रम, आपने कुछ रिपोर्ट भेजी थी, आप ही बताइए क्या है एक्चुअली।
हाँ रंजीत, जैसा कि 22 तारीख को हम लोगों ने जब News की थी आ, उसका हमने इम्पैक्ट देखा है। आ, वो News ऐसा था कि हालाँकि जो होलसेलर हैं या फूड ग्रेड मर्चेंट एसोसिएशन है SILCHAR के, उनका ये कहना तो है कि आ, हर रोज जो सामान के जो एसेंशियल कम्युनिटी कमोडिटीज की जो रेट्स है वो हर एवरीडे फिक्स की जाती है और ज़्यादा दाम, और अगर हम कंपेयर करें अन्य राज्यों से या अन्य मार्केट से, SILCHAR के मार्केट को छोड़कर, तो वो बहुत ही कम है और हर एक दुकान में रेट चार्ट जैसे लगाया गया है। लेकिन जब जमीनी तौर पर हम लोगों ने खोजबीन की तो हमको किसी भी दुकान में ऐसा रेट चार्ट दिखाई नहीं दिया, एक दो गिने चुने दुकानों को छोड़कर जो होलसेलर खुद के हैं और जो ये एसोसिएशन से जुड़े हुए हैं उनके दुकानों में हमको रेट चार्ट देखने को मिला और बाकी दुकान में नहीं मिला। एक पॉइंट। दूसरा पॉइंट ये है, जब हम लोगों ने पूछा कैश मेमोज का लेके, कैश मेमो क्या होता है, आ, उनका तो ये कहना है कि रिटेलर्स, उनका ये दायित्व है कि वो कंज्यूमर्स को कैश मेमो दे और ये कंज्यूमर्स का भी आ, ये दायित्व बनता है कि वो कैश मेमो ले। लेकिन यहाँ पे दो बात हो जाती है। एक बात जहाँ पे रिटेलर कैश मेमो नहीं देता है और दूसरा एक पॉइंट है, अगर वो देने के लिए राजी होता है तो जो रेट वो बढ़ा के ले रहा है कस्टमर से वो नहीं लिखता है और जिस रेट से उन लोगों ने खरीदा है वो रेट देता है, वो जो चीज का दाम है। लेकिन यहाँ पे लोगों की कंप्लेन है। हमारे पास ऐसा भी एक तथ्य आया है जहाँ पे होलसेलर और जो एसोसिएशन ये कहते हैं कि हम लोग, क्योंकि ये उपजाऊ राज्य नहीं है, हम लोग यहाँ पे प्रोडक्टिव राज्य नहीं है, यहाँ पे हर चीज कंज्यूमिंग, ये कंज्यूमिंग स्टेट है। जैसे फणीभूषण चौधरी जो फूड सप्लाई मिनिस्ट्री के हैं, उन्होंने भी जब आए थे उन्होंने यही कहा था और सेम सेंटेंस हम लोगों ने सुना है जो एसोसिएशन के प्रेसिडेंट है, SILCHar fruit food merchant association के प्रेसिडेंट, सेम ही है कि असम एक कंज्यूमिंग स्टेट है और प्रोडक्टिव स्टेट नहीं है रंजीत। तो और मैक्सिमम चीज चावल दाल जो भी है आलू सब बाहर से आता है, तो ट्रांसपोर्टेशन का एक खर्चा होता है, मानते हैं। लेकिन जब रेट ऑलरेडी फिक्स किया जाता है, प्रश्न वहां पे है, अगर रेट फिक्स किया जाता है दुकानों तक पहुंच दुकान ज्यादा रेट लगाते हैं। रंजीत।
जी हाँ बिल्कुल, कमोबेश हर जगह यही स्थिति है। ऊपरी असम में भी ऊपरी असम से भी ऐसी खबरें आई थी और कई लोगों को नोटिस भी गया है, शायद दो चार लोग गिरफ्तार भी हुए हैं। विक्रम, आखिरी सवाल, बहुत कम समय है, बराक घाटी से दूसरे राज्यों में, देश के दूसरे राज्यों में कितने लोग फंसे हुए हैं? क्योंकि एमएचए ने जो गाइडलाइन जारी किया है बहुत जल्द उनकी वापसी होगी। संक्षेप में बताइए, समय की कमी है।
हाँ, र, हाँ रंजीत, पहले तो बताना चाहता है चाहता हूँ कि एक बहुत एक कठिन परिस्थिति का सामना करने जा रहे हैं हमारे राज्य, और जो सूत्रों के हवाले से हमारे पास खबर है, सिर्फ कछार जिले से ही अभी तक साढ़े चौदह हजार से ज्यादा एप्लीकेशंस आए हैं जो बाहर में फंसे हुए हैं। रंजीत।
जी हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद इन जानकारियों को साझा करने के लिए। संगीता जी, मैं रवि जी के पास आऊँगा। मणिपुर जैसे छोटे राज्य, वो वो असमर्थित आंकड़ा है बीस हज़ार, हो सकता है वो पचास हज़ार तक पहुँचे।
हम्म। हम्म।
असम का तो जो आंकड़ा है वो लगभग चार पाँच लाख, मतलब पूरे पूर्वोत्तर का मिला ले तो पंद्रह से बीस लाख लोग बाहर फंसे हुए हैं।
हम्म। हम्म।
रवि जी ने बताया ही था, एक उनको कोऑर्डिनेट करके उनको अच्छी तरह से लाने में जो ऑर्गेनाइजेशन है उनकी बहुत बड़ी भूमिका हो जाती है, क्या कहेंगी?
हर एक ऑर्गेनाइजेशन का बहुत एक बड़ा भूमिका है और सरकार की तो है ही, सरकार तो कर ही रही है जितना करना चाहिए या जितना हो सके, लेकिन हर एक इंसान का भी है, क्योंकि बहुत बार हमने देखा है कि एक कंप्लेन कर देते हैं लोग बहुत बार कि सरकार ने ये नहीं किया, वो नहीं किया, यहाँ तक ये एसेंशियल कमोडिटी नहीं पहुँचा है।
जी।
तो हमें ये मान के चलना है और आ, समझ के चलना है कि जितना हो सके सरकार कर रही है और करेगी भी, और इसमें हम लोग सफल तभी होंगे जब हर एक इंसान एक साथ मिलके ये लड़ाई लड़ेंगे, क्योंकि इसमें हम लोग कंप्लेन ना करके सकारात्मक एक मानसिकता बरकरार रखना है।
जी। जी हाँ, बिल्कुल। सही सहयोग करना होगा सबको, आगे आना होगा। हमारे पास डेन, हमारे साथ डेनियल जुड़े हुए हैं। डेनियल, कार्यक्रम के आखिरी पड़ाव में है। आप अपने जो आपके स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन है उनकी ओर से आप ARUNACHAL प्रदेश सरकार से क्या अपील करेंगे शॉर्ट में, क्योंकि समय की कमी है?
ये अभी हम हमारे सरकार हमारे हमारे chief minister Pema Khandu sir से ये रिक्वेस्ट करना था कि जितना भी हमारे यहाँ पे फंसा हुआ स्टूडेंट्स है,
जी।
हमारे जितना भी यहाँ में स्टूडेंट फंसा हुआ है देहरादून पे, उसे जल्दी जल्दी इवैक्यूएट करने के लिए, क्योंकि हमारे ज़्यादा हमारे यहाँ पे संख्या ज़्यादा नहीं है, तीन सौ की संख्या है हमारे यहाँ पे।
जी।
तो हम रिक्वेस्ट करेंगे जल्द से जल्द हमें घर पहुँचा दीजिए, क्योंकि इतना देर हम यहाँ पे नहीं रोक सकेंगे, क्योंकि स्टूडेंट्स है, कोई कुछ बच्चे, कुछ जूनियर्स है जो पैनिक, बहुत पैनिक हो रहे हैं, उनके मेंटली भी स्टेबल नहीं होंगे अगर ऐसे जोन में रहेंगे तो वो।
जी हाँ, बिल्कुल। हम भी आपकी ओर से ARUNACHAL प्रदेश के मुख्यमंत्री से आह्वान करते हैं कि जो छोटे कम उम्र के स्टूडेंट हैं वहाँ पे, जैसा कि डेनियल बता रहे हैं, उनको थोड़ी मानसिक रूप से तकलीफ भी हो रही है, तो निश्चित तौर पर रेड जोन होने के बावजूद
हम्म।
हम्म।
भी ARUNACHAL प्रदेश सरकार अगर अपनी ओर से प्रयास करती है तो आप लोग बहुत जल्द अपने प्रदेश में होंगे। हमारे साथ जुड़ने के लिए डेनियल आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और आपके वहाँ पे जो स्टूडेंट्स हैं उनके कहिएगा कि ARUNACHAL प्रदेश सरकार निश्चित तौर पर आपके भले के लिए काम करेगी, पैनिक होने की जरूरत नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद डेनियल। कार्यक्रम के आखिरी पड़ाव में रवि जी, इसी से अंत करते हैं कि अभी, अभी बस जाएंगी दूसरे राज्य में तब उनको लाया जाएगा, इसमें कोऑर्डिनेशन की बहुत ज़रूरत होगी। संक्षेप में फिर से मैं आपसे ये सुनना चाहता हूँ कि संगठनों की भूमिका एक बार आप आह्वान भी कर सकते हैं।
नहीं, निश्चित रूप से मैं चाहूँगा कि जो लोग अभी तक ये सिर्फ दर्द बयां कर रहे थे कि हम वो आदमी वहाँ फंसा है, वो आदमी वहाँ फंसा है, अब उनके लिए वह वक्त आ गया है कि उनके दर्द पर मलहम लगाने का।
जी। जी।
ऐसे तमाम लोगों की सूची मैं पूर्वोत्तर मारवाड़ी सम्मेलन, मारवाड़ी युवा मंच, पूर्वोत्तर हिंदुस्तानी सम्मेलन, अखिल भोजपुरी परिषद, कई तरह के संगठन हैं, केरल के समाज का संगठन है, तमिलनाडु के समाज, जो लोग यहाँ पर फंसे हुए हैं उनकी जानकारी इनके पास है। तो ऐसे लोगों की सूची वह निश्चित रूप से प्रशासन और पुलिस को दें कि ये ये लोग जाना, सचमुच जाना चाहे। अगर मेरी तो यह भी सलाह है कि अगर जाने की ज़रूरत नहीं है तो आप जहाँ भी हैं, जैसे भी हैं, सुरक्षित रहें, क्योंकि जहाँ
तो मत जाए।
बिल्कुल।
जाएंगे बिना काम के वहाँ भी आपको इसी तरह की हो सकता है इससे ज़्यादा बुरी स्थिति का सामना करना पड़ा हो, लेकिन जो बच्चे हैं, जो मजदूर हैं, और आ, मैं रंजीत आपको क्या बताऊं, असम में सिर्फ मुझे लगता है कि कम से कम 15 से 20 लाख लोग ऐसे होंगे जो बाहर से आना चाहते होंगे। मैं रामेश्वरम गया जिस रिसोर्ट में, वहाँ एक युवक मणिपुर का था और एक गोहपुर का था।
जी
अब बताइए कहाँ रामेश्वरम साउथ, और वहाँ तक पूर्वोत्तर के लोग हैं। तो ऐसे तमाम लोग एक बार तो घर आना चाहेंगे, तो चरणबद्ध तरीके से उनको लाया जाए।
जी
और फिर से मैं तमाम संगठनों से अपील करता हूं, आह्वान करता हूं कि ऐसे तमाम उन जरूरी लोगों की सूची बनाएं जिनका जाना जरूरी है।
जी हाँ, संगीता दत्त, आखिरी पड़ाव पे है हम। जैसा कि देहरादून के जो स्टूडेंट यूनियन के लीडर थे वो बता रहे थे कि कम उम्र के जो छोटे स्टूडेंट हैं वहाँ पे उम्र में, वो लोग ज़्यादा पैनिक हो रहे हैं। और एक कहावत है हिंदी में, जल्दी जल्दी में मुंह जल जाता है खाने के बाद, तो गरम गरम चीज़ अगर जल्दी जल्दी खाएंगे तो मुंह जलना निश्चित तौर पर बिल्कुल।
हम्म। बिल्कुल, हर एक
तो हमें थोड़ा पेशेंस रख के अपने बारी का इंतज़ार करना है घर आने के लिए।
बिल्कुल।
क्या कहेंगे?
बिल्कुल, बिल्कुल। हर एक स्टूडेंट को मैं बताना चाहूँगी या जो भी फंसे हुए हैं राज्य से बाहर, उनको मैं बताना चाहूँगी कि आप लोगों की बारी आएगी। थोड़ा धीरज, थोड़ा समझ, इससे बहुत बड़ी-बड़ी काम हम लोग कर सकते हैं। तो बहुत असंभव भी कभी संभव हम लोग बना सकते हैं। तो धीरज और समझ, इनको बिल्कुल मत छोड़िए।
जी हाँ, बिल्कुल, धीरज और समझ को नहीं छोड़ना है। एमएचए के गाइडलाइन के अनुसार आप अपने घर तो आ सकेंगे, लेकिन पूरी तरह से जो गाइडलाइन दिए गए हैं उसका पालन करना होगा। आपसे मैं आ, आ, एक बार फिर ये कहना चाहता हूँ कि आप अपनी ओर से आने का प्रयास मत कीजिए, सिर्फ अपना नाम रजिस्टर करना है आपको, और जो आपके प्रदेश से जो बस जाएगी उसी में आपको आने का मौका मिलेगा। COVID19 से इसी तरह से हम लड़ाई लड़ते रहेंगे। मुद्दा में फ़िलहाल के लिए इतना ही।